नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग AKTU के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्कुलर के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि स्पेशली उन बच्चों के लिए अभी दिया है यूनिवर्सिटी ने, आज ही दिया है, जो फर्स्ट ईयर में फेल हो गए, 21-22 सेशन में जो बीटेक फर्स्ट ईयर में फेल हो गए हैं, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना जो है वो दी गई है। देखिए इसका विषय क्या है, विश्वविद्यालय द्वारा संचालित बीटेक पाठ्यक्रम में प्रथम वर्ष में अनुत्तीर्ण छात्रों के संबंध में, तो जो फेल हुए हैं उन्हीं के बारे में ही बात की जाएगी। देखिए आगे क्या कहते हैं, अवगत करना है कि विश्वविद्यालय द्वारा सत्र 18-19 से बीटेक प्रथम बीटेक पाठ्यक्रम में AICTE मॉडल के सीरीज लागू किया गया था। ये के सीरीज क्या है अभी मैं आपको डिटेल में ये सारी चीज़ें बताऊंगा। लागू किया गया था तथा सत्र 22-23 से बीटेक पाठ्यक्रम में व्यापक संशोधन करते हुए नवनिर्मित पाठ्यक्रम ऑर्डिनेंस बी सीरीज लागू किया गया है। और अभी जो है वो क्या किया गया, अभी का मतलब 22-23 सेशन से बी सीरीज लागू किया गया है। तो ये के सीरीज बी सीरीज क्या है आगे अभी आपको मैं वीडियो में इसके बारे में बताऊंगा। देखिए क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि उक्त के परिप्रेक्ष्य में छात्र हित के दृष्टिगत ऐसे छात्र जिन्होंने 22-23 अथवा उससे पूर्व के सत्र में बीटेक प्रथम वर्ष में AICTE मॉडल करिकुलम के सीरीज के अंतर्गत प्रवेश लिया था और अनुत्तीर्ण यानी कि फेल हो जाने के कारण 22-23 में बीटेक प्रथम वर्ष में पुनः प्रवेश यानी कि Re-admission रीएडमिटेड छात्र के रूप में प्रवेश लेकर बीटेक प्रथम वर्ष पूर्ण करना चाहते हैं, उन्हें सत्र 22-23 से लागू किए गए नए पाठ्याचार तथा ऑर्डिनेंस चुनने का विकल्प प्रदान करते हुए निम्न व्यवस्था लागू किए जाने का निर्णय लिया गया है। इसका मतलब है कि जो 2022-23 से पहले बच्चों ने एडमिशन लिया था उस समय जो सीरीज चलती थी वो के चलती थी। अभी मैं आपको दिखा दूंगा के का के सीरीज का क्या मतलब है। और अब जो शुरू हो रही है वो बी सीरीज शुरू हो रही है। तो कह रहे हैं कि अगर मान लीजिए पिछले साल बच्चे ने के सीरीज पढ़ा था और वो फेल हो गया फर्स्ट ईयर में, अब फिर से उसने Re-admission लिया है तो उसको बी सीरीज चुनने का विकल्प जो है दिया जाएगा। अब उसके अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें आएंगी ये देखिए कह रहा है, बीटेक प्रथम वर्ष के अनुत्तीर्ण ऐसे छात्र जिन्होंने सत्र 22-23 से पूर्व पूर्व के सत्र में बीटेक प्रथम वर्ष में प्रवेश लिया था और बीटेक प्रथम वर्ष में अनुत्तीर्ण होने जाने के कारण 22-23 में बीटेक प्रथम वर्ष में पुनः प्रवेशित यानी कि Re-admission रीएडमिटेड छात्र के रूप में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, वे सत्र 22-23 से लागू की गई नई पाठ्यचार और ऑर्डिनेंस बी सीरीज के अनुसार बीटेक प्रथम वर्ष पूर्ण करने का विकल्प ऑप्शन का चयन कर सकते हैं, ऑप्ट कर सकते हैं। यानी कि ये फिर से वही बात रिपीट कर रहे हैं कि आप चाहें तो जो बी सीरीज है उसको आपको ऑप्ट कर सकते हो। अब आगे देखिए क्या करना है, वे अनुत्तीर्ण छात्र जो इस विकल्प को चुनते हैं वे बीटेक पाठ्यक्रम के समस्त समस्त वर्ष प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ को नई पाठ्यचार ऑर्डिनेंस के अनुसार पूरा कर सकेंगे।
यानी कि आप अगले साल जब आप सेकेंड ईयर में पहुंचेंगे, अगर आपने इस बार Re-admission लिया है तो अगले साल आपको फिर से नया सिलेबस ये मिलेगा, जो कि बीटेक फर्स्ट ईयर इस साल जो एडमिशन लिया है बच्चों को जैसा मिलेगा वैसे ही आपको भी मिलेगा। अब आगे कह रहे हैं कि बीटेक प्रथम वर्ष में अनुत्तीर्ण छात्र द्वारा संलग्न undertaking और डिक्लेरेशन को पूर्ण रूपेण भरकर अपने संस्था में जमा करने कर इस विकल्प को चयन किया जा सकता है। इसका मतलब क्या है कि अभी एक undertaking है इस सर्कुलर के साथ में ही, आ, उसमें भी मैं बता दूंगा कि क्या क्या भरना होगा आपको, और वो भर के ही आप कॉलेज में जमा करेंगे तभी ये मानेंगे, यूनिवर्सिटी मानती है कि हाँ आपने जो है इस बार का बी सीरीज़ वाला जो है ऑप्शन चूज़ किया है, अन्यथा आपको ए सीरीज जो आपकी के सीरीज़ पुरानी थी वो आपको ऑप्शन यूनिवर्सिटी अलॉट कर देगी। तो देखिए आगे क्या कहते हैं सेकंड पॉइंट में कि बीटेक प्रथम वर्ष के ऐसे अनुत्तीर्ण छात्र जो सत्र 2022-23 में बीटेक प्रथम वर्ष का पाठ्यक्रम Ex-student के रूप में पूर्ण करना चाहते हैं, वो 18-19 से प्रभावी AICTE मॉडल करिकुलम के सीरीज के अनुसार ही अपना पाठ्यक्रम पूरा करें करना होगा और उनके पास नई पाठ्यचार ऑर्डिनेंस चुनने का विकल्प नहीं होगा। ये कह रहे हैं कि अगर कोई बच्चा ऐसा है जो Re-admission की जगह पे Ex-student की तरह पढ़ना चाहता है तो उस केस में उसको पुराने ही जो है के सीरीज वाले ही सब्जेक्ट्स को पढ़ना होगा, नया वाला वो चूज नहीं कर सकता है। ठीक है, और लास्ट जो है देखिए नेक्स्ट पॉइंट है थर्ड, ऐसे छात्र जो बीटेक द्वितीय, तृतीय और अथवा चतुर्थ वर्ष में अनुत्तीर्ण होते हैं, यानी कि जो सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर या फाइनल ईयर में अनुत्तीर्ण हुए हैं या फेल हुए हैं, उन्हें अपना बीटेक पाठ्यक्रम उसी पाठ्याचार्य ऑर्डिनेंस के अनुसार ही पूरा करना होगा जिससे उन्होंने अपना बीटेक प्रथम वर्ष उत्तीर्ण किया हो। यानी कि उनके में कोई परिवर्तन नहीं होगा, जहां फेल हुए हैं उसी से ही पढ़ना पड़ेगा। सेकेंड ईयर में है तो सेकेंड ईयर में जो सब्जेक्ट कोड अभी चल रहा है वो करेंगे, थर्ड ईयर में है तो थर्ड ईयर वाला, फाइनल ईयर में है तो फाइनल ईयर वाला, उनके लिए अलग से कोई कोड जो है वो नया सब्जेक्ट नहीं आ रहा है। फिर लास्ट में कह रहा है फोर्थ पॉइंट में, यह अभी अवगत करना है कि सत्र बाईस तेईस में प्रवेशित बीटेक द्वितीय वर्ष लेटरल एंट्री, ये देखिए लेटरल एंट्री के बारे में भी यहाँ पे बता रहे हैं कि छात्र पर 18-19 से प्रभावी AICTE मॉडल के सीरीज ही लागू होगा। यानी कि इस साल जिन्होंने एडमिशन लिया है लेटरल एंट्री में, उनके लिए बी सीरीज लागू नहीं होगी, उनके लिए पुरानी जो के सीरीज चल रही थी वही ही चलेगी। आगे कहते हैं तथा सत्र बाईस तेईस चौबीस अथवा उसके बाद के सत्र में बीटेक द्वितीय वर्ष यानी कि लेटरल एंट्री में प्रवेश लेने वाले छात्र पर नई पाठ्यचार और ऑर्डिनेंस प्रभावी होगा। इसका मतलब अगले साल यानी कि बाईस तेईस की जगह पे तेईस चौबीस, मतलब जब अगले साल कोई बच्चा एडमिशन लेगा सेकेंड ईयर में Re-admission, तो उस केस में उसको जो है नई वाली जो सीरीज है यानी कि जो बी सीरीज वो मिलेगा उसको पढ़ने के लिए। तो ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है। और आगे कहा गया है कि सभी को अवगत करके आप फॉर्म भरवाने की कृपा करें, इसके बारे में बताया गया। तो मेन अगर देखें तो कह सकते हैं कि इसमें आपको जो फर्स्ट ईयर में फेल हुए बच्चे हैं उनको बी सीरीज से अगर पढ़ना चाहते हैं तो अपने संस्थान में संपर्क करके और अपना एक undertaking ज़रूर भर दें जो यहाँ पे दिया गया। Undertaking जब आप भर के जमा कर देंगे कॉलेज में तो कॉलेज आपको आगे जो भी उसका प्रोसेस होगा वो करके आपको बी सीरीज़ वाला ही अडॉप्ट करवाएगा। अब देखिए ये undertaking है, undertaking में क्या बताया गया है, तो undertaking मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप देखिए तो ये undertaking उनकी तरफ से है जिसमें फेल स्टूडेंट्स को जो है भरना है। तो देखिए क्या है, नेम भरेंगे आप, father name, date of birth, roll number, enrolment number, ये सारी चीज़ें आपको अपने रिजल्ट से मिल जाएगी। फिर नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट, फिर उसके बाद session of BTech first year, मतलब किस जो फर्स्ट ईयर में आपने किस सेशन में पढ़ाई करी थी, 21-22 में करी थी या 20-21 में करी थी, कब करी थी, वो सेशन भरेंगे। नया सेशन ऑब्वियस बात है 22-23 ही होगा जिसमें आप Re-admission की तरह ले रहे हो। और उसके बाद जो है ये फिर से वही सारी बातें जो हैं लिखी गई हैं कि आप तो 18-19 ना ऑप्ट करके जो है 22-23 वाला ऑप्ट कर रहे हो और अपने यहाँ पर सिग्नेचर, एनरोलमेंट नंबर, डेट, ये सारी चीज़ें भर के फिर आप संस्था में जमा कर देंगे और बाकी का काम जो है वो संस्था का होगा। तो इस तरीके से ये undertaking आप जो है लेके अपना भर के और ये सारा डिटेल आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो ऐसे सभी बच्चे जो भी अपना Re-admission करा रहे हैं या कराना चाहते हैं वो विशेषकर जो है इसको ज़रूर ध्यान से देखें और अपने संस्थान में संपर्क करके अपना प्रोसेस जो है कंप्लीट करा लें। तो देखिए अब हम लोग जो है यहाँ पे समझ लेते हैं बार बार के सीरीज और बी सीरीज कह रहे हैं, इसका क्या मतलब है। तो इसका क्या मतलब है, देखिए जब आपका सिलेबस अभी 21-22 में देखें तो फर्स्ट ईयर का जो सिलेबस था वो आपका था ये वाला सिलेबस जिसमें के से सारे सब्जेक्ट्स के कोड जो हैं स्टार्ट हो रहे थे। तो के सीरीज़ का मतलब यही के वाले सब्जेक्ट्स आपने पढ़े थे ना, जैसे फिजिक्स का K W K S one zero one T है, K S one zero two T है, इस तरीके से केमिस्ट्री है, ऐसे ही करके एक इसको बोलते हैं के सीरीज वाले, यानी कि पुराने सब्जेक्ट कोड्स। और बी सीरीज का क्या मतलब है, बी सीरीज का मतलब है जो नए वाले अभी कोड अलॉट किए गए हैं। देखिए सब क्या है, बी ए एस से शुरू हुआ है, B W, B E C, B C S, तो ये आपके क्या है, आप बी सीरीज है। और ये वाला जो पुराना कोड है वो आपका क्या है, के सीरीज है। तो यही है आपका, उनके कहने का मतलब है कि नए वाला कोड आप कर सकते हैं। तो इसका आप विशेष ध्यान रखें। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, क्योंकि मैं ऐसे ही आपके लिए नए नए वीडियोस, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ। धन्यवाद।